Hi guys, bank of Baroda की account statement online कैसे download करें या फिर कैसे इसको चेक करें, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही दिखाने वाला हूँ। गाइस, हमें account statement कभी कभार जरूरत पड़ जाता है, लाइक आप कोई लोन ले रहे हो या फिर आप कोई ईएमआई पे कोई सामान खरीद रहे हो, तो वो लोग आपसे आपका जो बैंक का जो account statement है ये मांगता है। तो आप क्या करते हो, सीधा बैंक में जाते हो, बैंक में जाके आप प्रिंट आउट लेके आप सबमिट करते हो। गाइस, जो चीज़ आप अपने घर में ही बैठ के मोबाइल से कर सकते हो उसके लिए बैंक क्यों जाना। गाइस, आज के इस वीडियो में आपको यही दिखाऊंगा किस तरह से आप घर बैठे बैठे आपके मोबाइल से ही आप अपना account statement को चेक कर सकते हो, उसको download कर सकते हो और कब और जब कभी जरूरत पड़े आप उसको इजीली download करके उसको यूज कर सकते हो। तो चलिए गाइस, किस तरह से आप अपना बैंक का account statement चेक करेंगे मैं भी आपको करके दिखाता हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
गाइस, सबसे पहले आपको bank of baroda वर्ल्ड का जो एप्लीकेशन है इसको download कर लेना है। आप इसको प्ले स्टोर से download कर सकते हो। प्ले स्टोर से download करने के बाद आप सिंपली अपना बैंक में जाना और बैंक वाला इसको आपको एक्टिवेट करके दे देगा, ठीक है। एक्टिवेट करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर इसको ओपन करना है। उसके बाद आपको एक password मिलेगा जो कि बैंक वाला ही प्रोवाइड करेगा आपको। उस password को आपको सिंपली यहाँ पे देके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरह की इंटरफेस दिख जाएगा। आप यहाँ से बैलेंस चेक कर सकते हो, सब कुछ चेक कर सकते हो, ठीक है। तो हमारा आज का वीडियो का पर्पस है account statement के ही चेक करना है। तो उसके लिए गाइस आपको सिंपली यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, होम, यूपीआई, कार्ड। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा मोर करके, तो आपको सिंपली यहाँ पे मोर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे यहाँ पे और भी बहुत सारा ऑप्शन ओपन हो जाता है। तो आपको सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिक्वेस्ट सर्विसेज करके, तो आपको सिंपली रिक्वेस्ट सर्विस पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे भी बहुत सारा ऑप्शन है, तो आपको सिंपली यहाँ पर account statement पर क्लिक करना है। account statement पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से अकाउंट नंबर चूज करना है। अगर आपके पास एक से ज़्यादा अकाउंट नंबर है तो आप जो भी अकाउंट का स्टेटमेंट निकालना चाहते हो आपको सिंपली उस अकाउंट को सेलेक्ट करना है। मेरे केस में मेरा एक ही अकाउंट है, इसलिए मैं यहाँ पे एक ही अकाउंट को सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखिए फ्रॉम और टू, मतलब आपको जो भी डेट से किस डेट तक आपको चाहिए वो आपको सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पर मिनिमम लास्ट थ्री मंथ का स्टेटमेंट निकाल सकते हो, मतलब लास्ट थ्री महीने का आप स्टेटमेंट निकाल सकते हो। तो चलिए मैं अभी आपको लास्ट थ्री मंथ का account statement निकाल कर दिखाता हूँ। तो आपको सिंपली फॉर्म पर क्लिक करना है। फॉर्म पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ईयर मिल जाएगा, यहाँ पे मंथ मिल जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे मुझे लास्ट थ्री मंथ का चाहिए, तो अभी अगस्त चल रहा है तो मैं लास्ट थ्री मंथ का जुलाई और जून, मैं अभी क्या करूँगा जून वन से लेकर उसके बाद मुझे चाहिए अगस्त, सब आज ट्वेंटी है तो मैं सिंपली यहाँ पे ट्वेंटी सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। जून वन से लेकर अगस्त ट्वेंटी तक का मुझे स्टेटमेंट चाहिए, तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद आपको सिंपली ओके में क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए ईमेल स्टेटमेंट में आपको सिंपली क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पे ईमेल स्टेटमेंट में क्लिक करेंगे आपका जो account statement है वो आपका ईमेल आईडी पर चला जाएगा। तो चलिए मैं अभी आपको मेरा ईमेल आईडी ओपन करके दिखाता हूँ।
गाइस यहाँ पर मैंने मेरा ईमेल को ओपन कर लिया है। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ bank of baroda, तो मैं सिंपली इसको यहाँ से ओपन करता हूँ और यहाँ पे ओपन करने के बाद ही मुझे आप देख सकते हो account statement करके bank of baroda की तरफ से रिप्लाई आया है। तो मैं सिंपली यही है मेरा account statement, तो मैं सिंपली इसको download करके आपको दिखा देता हूँ। तो मैं सिंपली इसको download पर क्लिक करता हूँ और ये download हो चुका है। तो आप देख सकते हो ये download हो चुका है। बस मैं बस अभी मैं इसको ओपन कर लेता हूँ।
और ओपन करने के बाद ये आपको सिंपली pdf, अब एक pdf फाइल है बेसिकली। गाइस ये पासपोर्ट प्रोटेक्टिव है तो इसको आप डायरेक्टली ओपन नहीं कर सकते, आपको यहाँ पे पासपोर्ट देना होगा। तो आपका जो मोबाइल नंबर बैंक में जो दिया गया है वही बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है। आप बैंक में जो भी मोबाइल नंबर को दिया था उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे देके आप इसको ओपन कर सकते हो। तो गाइस मैंने मेरा मोबाइल नंबर देके ओपन कर लिया है। तो आप देख सकते हो ये है मेरा account statement जो कि लास्ट थ्री मंथ का account statement मेरा मोबाइल पे आ चुका है। इस तरह से गाइस आप भी अपना account statement को कभी भी जरूरत पड़े तो आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।